थोड़ा ध्यान दे तलाग के केस में छोटी सी गलती एक पती ने की और उसकी सारे संपत्ती पत्री के नाम तो हो ही गई उल्टा उसको उसी के घर से अलग कर दिया गया और कोर्ट ने उसको पैसे देने के लिए भी कहा तो यहां पर अगर आपको गलती कर देंगे तो आपके साथ भी ऐसा ही हो सकता है इसी लिए मैं आपको ये बात अल्रेडी बता रही हूँ कि ये गलती आज के बाद आप अविशे में ना करें नहीं तो ऑन्रेबल सुप्रीम कोट का जो जजच्मेंट है वो आप पर बहुत हा है और क्या है वो बाते जो गलती आपको नहीं करनी है ताकि आपके साथ ऐसा ना हो पूरी जनकारे आपको देंगे लेकिन उससे पहले चल्ब को जरूर सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को पूरा देखें गणपती बपा बोलिया यहां पर अगर कोई पती पत्नी के उपर जूता केस लगा देता है जूता दावा कर सकता है जूटी बाते कहता है उससे सिर्फ तलाख लेने के रिए तो ऐसे हालत में अगर यह साबित हो गया कि पती ने सब जूर बोलाया तो पत्नी को पती की सारी संपत्ति का अधिकारी बना दिया जाएगा आपको यहां पर एक अगस्ट दो हजार चौबिस का ही जच्चमेंट है बहुत ही नया जच्चमेंट है उनरेबल सुप्रीम कोट का तो पहला ग्राउड है क्रूर्टी कई बार क्या होता है पती लिख देता है कि क्रूर्टी बेस पे मुझे तलाख चाहिए और इसने मेरे साथ ऐसा किया है तो आपको बता दो यहां पर पती को बाते सारी साबित करनी होंगे जो अपनी पेटिशन में उसने लिख है और अगर इस दौरान पत्मिये साबित कर देती है कि इसने मुझे प्रवोक किया और यह सब बाते मुझे उगलवाई और क्योंकि कोई दूसरी शादी कर ले क्योंकि पहले इसका अफैर ता और अब यह अपनी जो फ्रेंट ती जिससे शादी करना चाहता है उस से चाहता है किसे लिखार और मुझे हलिक्ता है और मुझे मार papida करता है तो यह केस उल्टा आपके उपर हावी कर सकता है। दूसरा जो ग्राउंड लिया जाता है वो होता है सेपरेशन, अब यहां पे भी ओनरेबल सुप्रीम कोट ने क्लियर किया, कि भई ठीक है सेपरेशन ग्राउंड पे आप डाइवोस फाइल कर तो दिये हो, लेकिन क्या उस स साबित करना होगा, लेकिन अब आपके दिमाग में आएगा रूट के चली गई है, अब मैं उसको लेने जाओ, मैं ही बनाओ, मैरे सारा कुछ जी हां, आपको करना होगा, नहीं तो यह केस आपके उपर उल्टा पढ़ सकता है, क्योंकि सेप्रेशन अगर साबित करना है तो यहां पर एक वड़िटी तो बनता है, आपके बच्चे से आपकी फत्नी ने आपको मिलने नहीं दिया, लेकिन यहां पर उल्रेवल सुप्रीम कोड का कोशिण है कि आप कितनी बार उससे मिलने की कोशिश की बच्चों से, क्या उसका खर्चा पानी का खर्चा आपने उठा इसके बच्चा साल हो गए ना तो आपको खर्चा दिया है ना उसकी कोई केर की है तो हां यही ग्रांड पर उल्टा पर सकता है कई बर होता किया है कि लड़का तलाव है रेकिन लड़के के घर वाले चाहते हैं कि बही करें तो गलत है उसकेंलली ग्राथा साइड है वो आपको ही गलत ठहरा रहे हैं तो यहाँ पे भी वो केस आप पे उल्टा पड़ सकता है बताने आपको 12 अगस 2024 का यह जच्चमेंट है और यहाँ पे सुपरीम कोट ने सारे पैक्ट को देखा है कोड़ी तरह से देखा है समझा है और फिर यह कहा है कि भई यहाँ पे तो जो है मा ही खुद कह रही है कि मेरा बेटा गलत है तो हम यहाँ पे पत्नी को किस तरह से गलत ठहरा सकते हैं तो यहाँ पे ओनरेबल सुपरीम कोट ने कहा अगर कोई वैक्ति सिर्फ अपने फाइदे के लिए डाइवोस चाहता है तो ऐसे वैक्ति को डिवोस नहीं देना चाहिए बलकि उसे सारी घटना का जिम्मेदार ठहरा देना चाहिए यहां पर ओनरेबल सुपरीम कोट ने यह भी कहा कि जहां पर उसके जो बेटे की मा रहती है उसकी बीवी रहती है उसके बच्चे रहते वो घर उनी के लिए रहेगा उनका उन पे कबजा रहेगा उल्टा पती को कहा कि अब आपका इस पे कोई अधिकार नहीं है आप बाहर चले चाहिए क्योंकि यहां पर तलास किसको चाहिए था पती को चाहिए था तो पती को की घर से बाहर कर दिया बीवी का बच्चों का उसकी जो मा थी यानि कि पती की जो मा थी और पतनी की सास्ती वो उसकी खर्वित रही नहीं, ओन्रेबल सुप्रिम कोट ने आखिर में एक और मज़िदार बात कही कि उपर लिखी गई शर्टे यानि कि जो भी शर्टे लगाए गई है डिवोस के लिए अगर उनका पालन नहीं किया गया तो इस तलार की ठीकरी को कैंसिल कर दिया जाएग तो यहां पर आपको एक बात तो क्लियर हो गई होगी कि आप अपने केस में अगर आप ट्रॉल्टे के सेपरेशन के बेस पर केस लड़ रही है और डिवोस चाहते हैं तो यह गलतिया बिल्कुल नहीं करनी है केस डिटेल आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है ताकि आप आपको समझ में आजाए कि क्लियर्टी क्या है और कौन सा केस था लेकिन फिर भी अगर आपका केस चल रहा है या आप केस करना चाहते हैं और आप हमसे कोई क्वारी चाहते हैं तो आप हमसे वर्सक नमबर पर पाइडमेंट लेकर बात कर सकते हैं इसी तरह से हमारा सहयोग गीजेगा जेए